घना अच्छा आइडिया है, पहली शादी में पता होता ना तो तभी चला जाता हनीमून पे। पिताजी चलो चलो तैयार हो जाओ, चलना है
हाँ? अरे चलेंगे चलेंगे, पहले ये तो बता दे कि जाना कहाँ है।
हनीमून पे। पिताजी अभी से इतना खुश होने की जरूरत ना है, अभी तो हम घर पे हैं, हनीमून पे जाएंगे तो और घनी मस्ती करेंगे। सबल।
हाँ भाई,
जल्दी बैग पैक कर ले, हमें चलना है।
हाँ चलते चलते, लेकिन चलना कहाँ है भाई?
हनीमून पे।
हनीमून पे? भाई मैं यूं गया और यूं आया।
मैं ट्रेवल एजेंट को फोन कर लेता हूँ। बल्लू ट्रेवल्स। हाँ प्रबल बोल रहा हूँ।
हाँ बोल प्रबल।
डोल? अरे डोल नारा बोल रहा हूँ पगले।
हाँ हाँ मैं समझ रहा हूँ। अच्छा बता कैसे कॉल किया, कुछ काम था क्या?
हाँ हाँ हाँ, हमें हनीमून पे जाना है, टिकट बुक करानी है।
ठीक है जी, कर देते हैं टिकट।
9 टिकट बुक कर दे, 9।
हाँ 9 टिकट? तेरी तो एक ही शादी हुई है ना।
अरे शादी का हनीमून से क्या लेना देना?
अजी सुनते हो?
बेटी, वो किसी की ना सुनता।
अरे घर में 9 लोग हैं तो 9 ही टिकट करानी पड़ेगी ना। घर में किसी को छोड़ के जाना अच्छा थोड़ी ना लगे।
हनीमून पर पति पत्नी जाते हैं।
अरे हाँ तो 9 में से 4 पति पत्नी है ना, पिताजी और अम्मा, मैं और ममता।
ऐसा नहीं होता, सिर्फ पति पत्नी ही जाते हैं हनीमून पर। तुझे और ममता भाभी दोनों को ही हनीमून पर जाना चाहिए।
अरे पागल हो गया है क्या, घर में फूट डालना चाहे? अरे हमारे परिवार में तो एक दूसरे के बिना सांस भी ना लेते हैं और तू मुझे हनीमून पे भेजना चाहे। अरे मैं तो क्या, ममता भी इस चीज के लिए राजी ना होगी। अरे सुन मेरी बात, हम जाएंगे तो साथ में हनीमून पे जाएंगे, वरना ना जाएंगे।
प्रबल तू समझ क्यों नहीं रहा है मेरी बात को?
अरे ओ फोन रख, नहीं तो फोन में घुस के मारूंगा। अरे पिताजी कैसे लोग हो गए, कह रहा है कि अकेले जा बीवी के साथ हनीमून पे, भला ऐसा हुआ है कि? अब बताइए आपने भी ऐसा किया था क्या?
बेटी, मैं तेरा गुनहगार हूँ, हो सके तो इस लाचार बाप को माफ कर देना।
आओ मुशक शक्ति आओ, मुझे तुम्हारी जरूरत है, आओ। मुशको, मेरी बात ध्यान से सुनो। तुम्हें पहलवान परिवार के घर जाकर वहां जितने भी बिजली की तारें हैं वो सब कुतरनी होगी। अब जाओ।
बिजली के तार कुतरने से क्या होगा?
अंधेरा, और उस अंधेरे से बचने के लिए वहां लालटेन जलेगी, मोमबत्तियां जलेंगी और फिर अगवंश आएगा। एक छोटी सी लौ को मशाल बना देगा अगवंश। आज जहां पहलवान परिवार का घर है, कल वहां राख होगी, सिर्फ राख।
हाँ हाँ, सही सुना तूने, 12 सीटर वाली बस चाहिए, हनीमून पे जाना है। अरे बकवास बंद कर, बस भेज जल्दी।
अरे क्या हो गया भाई?
कह रहा था कि 12 सीटर की बस क्यों चाहिए, हनीमून बस में मनाओगे के? पागल।
हाँ भाई, सारी दुनिया पागल है, बस एक तू ही सियाना है।
पिताजी आप तारीफ करते हो ना, बड़ा अच्छा लगता है।
<laughs>
वैसे बस तो बुक हो गई है, अब आप ये बताओ कि हनीमून पे जाना कहां चाहते हो?
अरे अरे बेटे, मन्नत तो तू काशी लेके चल, गंगा मैया में डुबकी लगा के अपने पाप धो लूंगा।
क्या भैया, सुना है आप हनीमून पर जाने की प्लानिंग कर रहे हो?
हाँ, बस जगह को लेके थोड़ी उलझन है।
अरे उलझन किस बात की? जो जगह भाभी को पसंद है वहां उन्हें लेके जाओ। भाभी आप बताइए ना, आपको हनीमून पर किधर जाना है?
मुझे तो मनाली जाना है।
सोनाली? अरे सोनाली को ना ले जा सकते। हम परिवार वाले हो गए 9, अमृता मिला के 10, एक ड्राइवर और एक क्लीनर।
एक मिनट एक मिनट, हनीमून पर सिर्फ आपको और भाभी को जाना है बस।
तू ही बचा था, अब तू भी कोशिश करके देख ले।
अरे कैसी बात कर रहा है Babbal, मैं परिवार को छोड़ के ना जा सकता। अगर हनीमून पर जाना है तो सब जाएंगे, नहीं तो कोई ना जाएगा।
अरे
तू बस एक अच्छी सी जगह बता दे।
भाई चांद पे चलते हैं।
हाँ भाई, तेरे मौसा का घर है ना चांद पे, है?
लेकिन छोटे, चांद पे ही क्यों?
अरे भाई आप किस लिए जा रहे हो? हनीमून के लिए। और हनी का मतलब क्या हुए है?
शहद।
शहद। हाँ, और मून का मतलब चांद। तो ये चांद पे जाके शहद खाने की रस्म है।
तेरी माँ को आज पूछूंगा क्या खाकर पैदा किया था इन दोनों को।
अब चांद पे जाएंगे कैसे? पिताजी, आपने तो चांद पे शहद खाया ही होगा, अब आप ही बता दो कि चांद पे कैसे जाएंगे।
अरे पगले, सीक्रेट है, सबके सामने थोड़ी बताऊंगा। इधर कान ला।
ये लाइट क्यों चली गई?
तुम दोनों के दिमाग की रोशनी देखकर मुंह छिपा लिया बेचारी ने।
पिताजी मैं टॉर्च लेकर आता हूँ।
हाँ लेकर जा, चांद पे जाएगा।
पिताजी, पिताजी,
अरे भैया क्या हुआ?
अरे तार के टुकड़े मिले कॉरिडोर में, लगता है चूहे ने कुतर दिए शायद।
भैया कॉरिडोर से जो वायर निकलती है ना, वो सीधा मेरे कमरे में जाती है, तो बिजली सिर्फ मेरे कमरे की जानी चाहिए थी, पूरे घर की कैसी गई?
ओ भाई, सिर्फ कॉरिडोर नहीं, मैं मेन स्विच भी चेक कर कर आ रहा हूं। चूहों ने वहां की भी सारी तारें कुतर दी हैं।
एक बात मेरी समझ में नहीं आई, ये चूहे वायर क्यों खाते हैं?
कायर? हाँ हाँ, कायर ही तो है चूहे। अरे अगर उनमें हिम्मत होती तो कहते प्रबल तेरे घर के वायर खा रहे हैं, रोक सके तो रोक ले।
और तू उनसे भिड़ जाता है ना?
और क्या पिताजी, मेरी रगों में आपका खून है, अगर कोई चुनौती देगा तो मना कैसे कर सकूं?
पिताजी, मुझे तो ये बड़ी इमोशनल स्टोरी लग रही है।
ओए होए होए होए, चल भाई तू भी अपने इमोशनल बाहर निकाल।
पिताजी, मुझे लगता है ये चूहे ना यहाँ पे खाना खाने आए थे और हमारे घर में थी शादी, तो उन्हें लगा होगा यहाँ पे बहुत सारा खाना मिलेगा, वो आ गए, खाना मिला नहीं तो तारे खा गए।
हाँ पिताजी, सबल सही कह रहा है, शादी ब्याह वाले घर में कोई जीव भूखा रह जाए ये पहलवानों को शोभा नहीं देता। सबल तू एक काम कर, मार्केट जा और 2 किलो वायर लेके आ जा, जी भर के खान दे चूहों को।
अरे चुप कर Babbal, जा किसी इलेक्ट्रिशियन को बुला भाई।
अब पिताजी इतनी रात को इलेक्ट्रिशियन कहां से मिलेगा? लालटेन पड़े ना घर में, उससे काम चलाते हैं।
हाँ हाँ हाँ, अरे ममता जा स्टोर रूम में और लालटेन निकाल ला एक। आराम से जाइए, अंधेरा है।
लगता है किसी ने जानबूझकर बिजली काटी है ताकि घर में लालटेन जले और वो इच्छाधारी बाज अपना काम कर जाए। ममता दीदी, कहाँ जा रही हैं आप?
स्टोर रूम में लालटेन लेने।
पर लालटेन जलाएंगी कैसे?
माचिस से।
अरे कैसे जलाएंगे मतलब, दादी ने सुबह ही तो बोला है कि घर में कोई आग नहीं जलाएगा।
मैंने कब मना किया? हाँ?
हे नागोमी देव, इनकी नींद भी अभी खुलनी थी।
अरे बोलना छोरी, मैंने कब मना किया? आज से 2 दिन तक इस घर में कोई माचिस की तीली भी ना जलावेगा।
इच्छा सची तो कह रही है दादी, आज सुबह आप ही ने तो कहा अग्निदेव हमसे नाराज है। अब जब तक उनकी नाराजगी दूर नहीं होती घर में कोई भी आग नहीं जलाएगा।
तुम दोनों बावले हो गए हो, मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा।
और मैं ऐसा क्यों कहूंगी? उल्टा मैं इच्छा को पूजा घर लेके गई, वहां पे अग्नि देवता की पूजा की, उनसे माफी मांगी और इससे कहा भी कि अब अग्नि देवता शांत हो गए, अब कोई अनहोनी ना होगी। बोल छोरी, बोला था कि नहीं बोला था?
हाँ दादी, अब आप बोल रहे हो तो कहा ही होगा।
ये मतलब है आप बोल रहे तो कहा ही होगा। आजकल के बच्चे भी ना, इनसे कहो कुछ तो सुनते कुछ और है, न जाने इनका ध्यान कहाँ रहता है। ममता, जब लालटेन लेकर आ।
अब दीदी आप रुकिए, लालटेन मैं ले आती हूँ।
ठीक है, मैं रसोई से मिट्टी का तेल लेके आ जाती हूँ।
अरे जिसको जो करना है करो, लेकिन जल्दी करो, ज्यादा देर घर में अंधेरा ना रहना चाहिए।
जी दादी।
जी।
ओहो इच्छा, जरा संभाल कर चला करो। वैसे ही पता नहीं कौन सी दुनिया भर की जल्दी पड़ी रहती है तुम्हें। किसे ढूंढ रही हो?
वो अगवंश?
तुम्हें कोई गलतफहमी हुई होगी, अगवंश यहाँ पर थोड़ी ना होगा।
हाँ शायद। एक मिनट एक मिनट, तुम अगवंश को कैसे जानती हो?
मैं अगवंश को जानती हूँ? मैंने कब कहा कि मैं अगवंश को जानती हूँ? वो तो तुम मुझसे अगवंश के बारे में पूछ रही थी, इसलिए मुझे लगा होगा कोई पहलवान फैमिली का सदस्य जिसे मैं नहीं जानती, तो कह दिया मैंने। अच्छा चलो, मुझे बहुत काम है, मैं चल रही हूँ।
जब भी मैं इस लड़की को देखती हूँ, पता नहीं मुझे अजीब सा महसूस होता है। ऐसा लगता है कुछ तो गड़बड़ है।
अरे आज की तारीख में लालटेन आवेगी कि नहीं?
इच्छा, क्या कर रही हो तुम? पागल हो क्या?
Babbal जी वो मैं बस देखने।
इच्छा, तुम जानती हो हमारे घर में बिजली नहीं है, लालटेन के अलावा हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है, फिर भी तुम, क्या हो गया तुम्हें? क्यों ऐसी हरकतें कर रही हो? इच्छा, मैं तुमसे कुछ पूछ रहा हूं, जवाब दो, जवाब दो।
ठीक है, मुझसे बात नहीं करनी है ना, तो उस बात का जवाब सबके सामने देना।
Babbal जी।
ए माँ, एक बात मेरी समझ में नहीं आई, ये चूहों ने तार खाई तो क्यों खाई?
हाँ,
दादी जी मैं तेल ले आई हूँ।
ये इच्छा कहाँ रह गई?
ढह गई? अरे ये इच्छा कोई दीवार है जो ढह गई?
अरे ढह गई ना, कहाँ रह गई? इच्छा लालटेन लेने गई थी, अभी तक आई ना, तो दादी पूछ रही है कि इच्छा कहाँ रह गई।
अरे छोड़ छोटे, इतनी बड़ी बड़ी समस्याओं का हल निकालना इच्छा के बस की बात ना है। चल अब इस समस्या का तोड़ हम ही निकालेंगे। चल।
ठीक है भाई।
अरे रुक जाओ, इस अंधेरे में तुम दोनों कहाँ जा रहे हो?
रे माँ जाने दे, थोड़ी देर दिमाग को शांति मिल जाएगी। चलो भाई जाओ जाओ चलो।
अरे दोनों रहेंगे तो मदद हो जाएगी।
मदद खाक मदद मिलेगी इनसे। अरे जब यहाँ नहीं होंगे तब मदद मिलेगी।
लालटेन कहाँ है? अरे तू चुप क्यों है, बोलती क्यों नहीं? लालटेन कहाँ है?
कहां से लागी है लालटेन? सारे के सारे लालटेन इसने फोड़ दिए।
फोड़ दी? क्यों फोड़ी तूने लालटेन? तेरा दिमाग तो ठिकाने पे है। अरे बोलती क्यों नहीं, क्यों फोड़ी है तूने लालटेन? वैसे तो भली चंगी प्यारी छोरी है तू, ये बीच बीच में क्या हो जाए तुझे?
दादी, घर में सुबह से आग की वजह से जो हो रहा है वो।
हे भगवान, फिर से वही बात। अब बस, हारे वजह से हमारा पूरा घर अंधेरे में ना रहेगा।
लेकिन दादी कुछ हो गया तो?
कुछ नहीं होगा, अगर कुछ होगा तो मैं हूं यहाँ पे, मैं देख लूंगी। ममता, दिवाली के बचे हुए दिए रखे होंगे, जाके वो ले आ।
दीदी मैं भी चलती हूँ।
रुक जा तू, जब तक दिए ना जल जाए तू मेरी आंख के सामने से हिलना नहीं।
बात जैसे ही दिए जलेंगे पूरा घर रोशन हो जाएगा।
रुक जाओ ममता, दिए विए जलाने की जरूरत ना है, इस अंधेरे का हल हमारे हाथों में है।
भाई, लेकिन हल तो खेत में हुए है ना।
अरे समस्या का हल। पिताजी ये देखो, इमरजेंसी लाइट, इससे सारा घर जगमगा जाएगा। और इसमें एलईडी बल्ब है।
एलईडी बल्ब, एलईडी ये ज्यादा देर तक चले है और इससे रोशनी भी ज्यादा होवे है।
ना ना, तुम मेरे सबल और प्रबल नहीं हो सकते।
ऐसा क्यों कह रहे हो पिताजी?
इतना दिमाग चलाना मेरे बेटों के बस की बात ना है। ना
खड़क, बच्चों ने कुछ अच्छा काम किया है तो दिल खोल के तारीफ करना उनकी।
ना।
जुग जुग जियो बच्चों, जुग जुग जियो। ममता, दिए तो अंदर रख दे और जल्दी से खाना निकाल, बहुत भूख लगी है। क्या बनाया आज?
शाही पनीर मंगाया है बाहर से।
बाहर से? बाहर से क्यों?
अरे दादी, आप ही ने तो कहा था घर में 2 दिन तक चूल्हा नहीं जलेगा।
मैंने कहा था? मैंने कब कहा? खड़क, ये क्या हो रहा है इस घर में हमारे साथ? सब मने क्यों कह रहे हैं, और वो भी ऐसी बातों के लिए जो मैंने कभी कही नहीं।
दादी छोड़िए ना ये सब, अंत भला तो सब भला। शाम से सब बिजली के चक्कर में फंसे हुए हैं, सबको भूख लगी होगी ना, जो भी खाना है मैं लगा देती हूँ।
चलो मैं भी चलती हूँ।
अरे रहने दे ममता, आज इच्छा की मदद हम कर देंगे।
खाना लगाने में?
अरे हाँ पिताजी, जरूरी ना है घर की औरतें हमेशा घर का काम करें, हम मर्दों को भी कभी कभी औरतों का हाथ बटा देना चाहिए। क्यों भैया?
अरे ना छोटे, जरूरी ना है कि औरतें ही हमेशा घर का काम करें, हम मर्दों को भी कभी कभी औरतों का हाथ बटा देना चाहिए।
अरे भैया मैंने भी यही कहा।
अरे मैंने भी तो यही कहा।
अब चले?
खड़क, छोरा तू रो क्यों रहा है? हाँ? क्या हो गया बोल?
ए माँ, मैं सपने में भी नहीं सोच सकता मेरे बच्चे और इतने सियाने।
छोरा चुप हो जा, ये आज अग्नि देवता को पूजा की थी ना, ये उसी का फल मिल रहा है हमें।
इच्छा ने फिर मात दे दी आज मुझे।
एक काम कर, बैट बॉल लेके आ जा, मैं इसे दिखाऊंगा कि चौका कैसे मारते हैं।
दूर हटो मुझसे, सामने बच्ची खड़ी है, कुछ तो लिहाज करो।
अरे क्या कर रहा हूँ? वही तो कर रहा हूँ जो तय हुआ था।
गले लगने की क्या जरूरत थी, ये तय नहीं हुआ था।
अरे हो जाता है कभी कभी, इंसान जज्बातों में बह जाता है।
एक मिनट एक मिनट, मुझे
इच्छा तू चुप रह, इनका हमेशा से ऐसा ही है, मौका देखकर अपने मन की कर ही लेते हैं ये।
और तुम क्या करती हो? हमेशा मेरी गलतियां ढूंढती हो।
तो गलती करते क्यों हो तुम?
अरे मैं कोई गलती नहीं करता, मैं जो हूं जैसा हूं वैसे ही बर्ताव करता हूं। तुम भूल गई हो कि तुम क्या हो।
आपको तो कभी मेरी बात सुननी नहीं है ना।
अरे अकल की बात करोगी तो सुनूंगा ना।
हाँ, पूरे नागिस्तान की अकल आप ही के फन में भरी है ना।
नागों देव, मतलब आप दोनों?
अरे छोटे, बिजली का इंतजाम तो हुआ ना, अब घर की रोशनी का क्या करेंगे?
भाई जो पड़ोस वाली कामिनी आंटी है ना, और वो जो दो गली छोड़ के शर्मा जी रहते हैं ना, हम उन्हें घर में ले आएंगे और उनको घर के कोनों में खड़ा कर देंगे।
उससे क्या होगा?
अरे दादी ने बताया था मुझे कि उन दोनों को हमारे परिवार से बहुत जलन होती है, तो उन दोनों को हम घर के कोनों में खड़ा कर देंगे। हमारे घर का प्यार देख के वो बहुत जलेंगे और इनके जलने की वजह से पूरे घर में रोशनी ही रोशनी हो जाएगी।
चलो घर वालों को बता देते कि प्रबल और सबल ने बिजली का इलाज ढूंढ लिया है। आओ।
कौन हो आप दोनों? माँ, आप दोनों यहाँ?
बाकू आया था नागिस्तान, ये बता रहा था कि तुम परेशान हो और तुम्हें हमारी मदद की आवश्यकता है, तो हम चले आए।
अच्छा वो आप लोग सही वक्त पर आए, अगर वो दिया जल जाता तो पता नहीं क्या हो जाता। आज मेरे एक परिवार ने दूसरे परिवार को ध्वस्त होने से बचा लिया।
लेकिन इच्छा, खतरा अभी तक टला नहीं है।
Babbal जी।
हाँ?
आप मेरे लिए फ्री हैं?
क्या मतलब?
मेरा मतलब मुझे अंधेरे में बहुत डर लगता है, नींद नहीं आती, तो मैं सोच रही थी आप और मैं मेरे कमरे में बैठ के बात कर लेते हैं। कुछ आप अपनी कहिए, कुछ मेरी सुनिए, बातों की बातें होती रहेंगी और हम एक दूसरे को जान भी लेंगे।
अमृता, हम एक दूसरे को जानते तो हैं, और कितना जानना है?
कुछ बातें होती हैं Babbal जी, मेरे साथ चलिए, मैं आपको समझा दूंगी।
लेकिन अमृता।
Babbal जी प्लीज चलिए ना, आज रात मुझसे अकेला नहीं रहा जाएगा।
केला? अरे रात को केला नहीं खाते, घर में कितने सेब और चीकू पड़े हैं वो खा लो।
जी अमृता केले की नहीं, अकेले रहने की बात कर रही है। घर में अंधेरा है ना, शायद डर रही होगी।
अरे इतनी सी बात, तू आज रात हमारे साथ हमारे कमरे में सो जा।
अरे भैया क्या बात कर रहे हो, आपकी अभी भी शादी हुई है, आप भाभी के साथ?
अरे तो अच्छा है ना, दो की जगह तीन सोएंगे तो डर कम लगेगा।
अरे नहीं भैया, आपकी पर्सनल लाइफ भी तो है, आप जाओ, मैं कुछ सोचता हूँ, आप जाओ।
चाचू आप टेंशन मत लो, आप आराम से जाकर सो जाओ। अमृता दीदी को मैं अपने कमरे में ले जाऊंगा।
लेकिन appu तो अभी छोटा है ना।
खोटा? अरे क्या बात कर रही हो, हमारे appu को खोटा बोल रही है ये। अरे वो तो खरा सोना है।
अरे भैया खोटा नहीं, छोटा, appu छोटा है। लेकिन अमृता, appu को छोटा समझने की गलती मत करो। हाँ, ये बहुत हिम्मत वाला है, एक अकेला 10 के बराबर है।
लेकिन Babbal जी।
चलिए ना दीदी, हम दोनों ढेर सारी बातें करेंगे, उसके बाद आप आराम से सो जाना।
हाँ अमृता जाओ ना, appu को भी कंपनी मिल जाएगी।
अच्छा चलो appu,
जल्दी चलो।
क्या हुआ जी?
अरे भैया आप ठीक तो?
सर में चिर चिर की आवाज सुनाई दे रही है।
चिर चिर की आवाज?
हाँ, ऐसा लग रहा है कि जैसे एक एक करके कोई तार जोड़ रहा हो।
भैया शायद आपका वहम होगा। आप
अरे ना Babbal.
ठीक है भैया, अब मैं डॉक्टर को बुलाता हूँ, एक मिनट
रुक जा। अरे ना छोटे, अरे औरतों की बातों का इलाज तो भगवान के पास भी ना है, डॉक्टर के पास क्या होगा?
औरतों की बातें?
अरे कुछ देर के लिए मेरा दिमाग लेडीज हो गया था, अब ठीक है। चल ममता।
ये प्रबल भैया भी ना अच्छे खासे आदमी को पागल कर देते।
इच्छा, ये उसी विशालगढ़ की नागिन की चाल है। वो इच्छाधारी बाज के साथ मिलकर इस घर को खत्म करने की कोशिश कर रही है।
हाँ माँ, लेकिन मैं कुछ कर नहीं पा रही हूँ कि मैं नहीं जानती वो नागिन कौन है, कहाँ है। आपकी गुरुजी से कुछ बात हुई? वो अपनी तपस्या से?
नहीं सपोली, तपस्या तो वो आज भी कर रहे हैं, लेकिन अब तक उस नागिन के बारे में कोई जानकारी नहीं मिल पाई है।
एक बात कहूं, वो जो कोई भी है या तो इस घर के अंदर है या इस घर के आसपास है, तभी हर बार मौका देखकर वार करती है। उसे पता होता है घर का कौन सा सदस्य किस समय कहां पर है और घर में कब क्या हो रहा है।
तू सही कह रहा है वाकू, वो नागिन इसी घर में है और शायद मैं उसे जानती हूँ।
अब इंसानों की बस्ती में इच्छाधारी नाग थोड़ी ना होंगे। ये मत भूलो, मैं विशालगढ़ से आई हूँ, इससे बचना नामुमकिन है।
मेरे ख्याल से विशालगढ़ की वो नागिन अमृता हो सकती है।
अमृता?
हाँ माँ, उसका रहन सहन, उसकी बोलचाल, ये सब कुछ बहुत ही अजीब है। उसे जब जब मौका मिलता है वो मुझसे उलझती रहती है।
आजकल जमाना बहुत बुरा है, दुश्मन सामने होता है और हम उसे पहचान भी नहीं पाते।
खाने से ज्यादा दूध पसंद है उसको।
जी आप मेरी थाली भी हटा दीजिए, मैं भी सिर्फ दूध ही पीऊंगी।
और आज जो हुआ उसके बाद तो।
किसे ढूंढ रही हो?
वो अगवंश।
तुम्हें कोई गलतफहमी हुई होगी, अगवंश यहाँ पर थोड़ी ना होगा।
तुम अगवंश को कैसे जानती हो?
अमृता जब से इस घर में आई है तभी से इस घर में प्रॉब्लम शुरू हुई है। पहले तो मैंने इन बातों को जोड़ने की कोशिश नहीं की थी, लेकिन अब मुझे शक हो रहा है।
अगर ऐसा है तो उस अमृता पर नजर रखो। कब तक वो अपना असली रूप तुमसे छुपा कर रखे? आज नहीं तो कल उसे सामने आना ही होगा।
अगर मैं चाहूं तो अभी इसी वक्त इच्छा के सामने जा सकती हूँ। मेरा एक करारा वार और वो टिक भी नहीं पाएगी मेरे सामने।
तो इंतजार किस बात का है विशैली? जाइए और मार दीजिए उसे।
नहीं, ऐसे नहीं। एक बार मैं उसे हारता हुआ देखना चाहती हूँ मरने से पहले। Babbal को उससे छीनना चाहती हूँ।
Babbal को उससे छीनना चाहती हूँ।
अपनी जान से भी ज्यादा जिस परिवार को वो चाहती है उसे तोड़ना चाहती हूँ। हारी हुई इच्छा मुझे नागिस्तान ले जाएगी और फिर वो मरेगी।
हारी हुई इच्छा मुझे नागिस्तान ले जाएगी और फिर वो।
आपकी बात तो सही है, लेकिन कहीं ऐसा ना हो कि इच्छा ही आपको मात दे दे। और
अपने फन को काबू में रखो नागेश। अपनी औकात से ज्यादा उठने की कोशिश की तो कुचल डालूंगी। एक बार फिर इच्छा जीत गई। प्रबल सबल ने ऐन वक्त पर आके इच्छा को बचा लिया, लेकिन कब तक बचेगी? आज की एक रात चैन की नींद सो ले इच्छा, कल की सुबह इस घर में मातम लाएगी।
अच्छा, क्या करने वाली हैं आप?
ऐसे नहीं, विशेली पहले करती है और फिर बोलती है। रुको और देखो इस घर की बर्बादी। कल सुबह इस घर से किसी एक की अर्थी तो उठ कर ही रहेगी।
अरे क्या कर रहा है तू ये?
अरे भाई मैं तो आपके पैर छू रहा था।
अरे तुझे कितनी बार बोला है कि अखाड़े में मेरे पैर मत छुआ कर, किसी दिन दाव समझ के पटक दूंगा।
भाई आपसे तो हारने में भी जीतने का स्वाद आवे।
छोटे, मुझे भी तुझे हराने में बिल्कुल अच्छा ना लगता।
रिप क्या हुआ भाई?
अरे मेरे सर में लगातार चर्र चर्र की आवाज आ रही है।
ओहो, मेरे को लगता भाई आपके सर में ना इलेक्ट्रिसिटी का मेंटेनेंस चल रहा है। जरा झुको, देखो कहीं शॉर्ट सर्किट वगैरह तो ना हो गया।
अरे छोटे, मैंने किसी को अंदर भेजा ही ना, तो मेरी मर्जी के बिना अंदर कोई जाएगा कैसे?
अरे सबल, प्रबल,
भाई दादी बुला रही, दादी।
सबल यहाँ आओ, मुझे कोई बात करनी है।
अरे क्या हो गया माँ, क्या बात है? अचानक सबको बुला लिया, कोई गड़बड़ हो गई क्या?
अरे ना छोरा, अभी तो कोई गड़बड़ ना है, लेकिन ये 2 दिन से जो हमारे घर में गड़बड़ चल रही है ना, उसका इलाज लेकर आई हूँ। अमृता ने उन्हें घना अच्छा आइडिया दिया है।
अरे दादी, ये अमृता कौन है और हम उसकी बात क्यों मान रहे हैं?
बेटे, अमृता जी हमारी मेहमान है।
परेशान है अमृता, परेशान है। अरे अपनी परेशानी की वजह मुझे बता देती, मैं ठीक कर देता।
अरे चुप कर बावले, चुप कर। अमृता का कहना है कि हमारे घर को किसी की नजर लगी और ये नजर उतारने के लिए हम लोगों को हवन कराना होगा।
नहीं नहीं दादी, हमें हवन कराने की कोई जरूरत नहीं है। ऐसे ही घर में आग को लेकर इतनी सारी टेंशन है और ऊपर से हवन।
अरे छोरी, हवन की आग पवित्र आग होवे।
लेकिन दादी ये ठीक मुहूर्त नहीं है हवन के लिए।
अरे छोरी, अगर इरादा नेक हो और दिल पाक हो तो हर मुहूर्त भगवान का मुहूर्त होवे। हवन होगा मतलब होगा।
नहीं, हवन नहीं होगा।
इच्छा, तुम दादी से ऊंची आवाज में कैसे बात कर सकती हो?
बबन जी मैं
चुप, एकदम चुप। दादी के बाद आज ना किसी ने काटी है ना कोई काटेगा। दादी ने कहा हवन होगा तो हवन होगा, चुप। दादी आप हवन की तैयारी करो।
अरे ममता, ममता कुछ कर। अरे मेरे सर में सर इतनी जोर से फट रहा है, ऐसा लग रहा है जैसे अंदर बैठ के कोई साइकिल चला रहा हो। अरे पैडल की आवाज रुकने का नाम ही ना ले रही है।
अब ये लीजिए, पानी पी लीजिए, आराम मिलेगा। हे भगवान, ये अचानक क्या होने लगा इन्हें? रक्षा करना इनकी।
अरे भगवान थोड़ी ना साइकिल चला रहे हैं, वो कैसे रक्षा करेंगे?
ये बात तो मैंने मन में कही थी, आपको कैसे सुनाई दी?
मन में? अरे मन में कहा पगली, जोर जोर से बोल रही थी तू, ऐसा लग रहा था जैसे कान में बैठ के कोई बोल रहा हो।
ऐसा कैसे हो सकता है? ओ, खुद से ज्यादा प्यार करते हैं ना मुझसे, तभी तो बिना कही बातों को सुन लेते हैं।
प्यार वाली बात बिल्कुल सही, लेकिन ना बोलने वाली बात बिल्कुल गलत। अरे साफ साफ बोल रही थी तू मेरे कान में।
आप बहुत अच्छे हैं जी।
हाँ सो तो है, लेकिन ममता तूने तो कुछ कहा ही ना, तेरे होठ भी ना हिले, फिर जो मैंने सुनी वो
वो बात तो मैंने मन में कही थी,
है? अरे यो कैसे हो सके? अरे औरतों के मन की बात तो ब्रह्मा जी और शिव जी भी ना पढ़ पाए आज तक, फिर मैं कैसे पढ़ सकूं?
लेकिन ऐसा हो रहा है।
अरे नाना मुझे यकीन ना हो रहा। अच्छा तू एक काम कर, एक बार फिर से बोल के बता मन में।
मैं
मैं आपसे
आपसे बहुत प्यार करती हूँ।
बहुत प्यार करती हूं, यही कहा ना तूने?
हाँ, मैंने यही कहा।
हे भगवान, ये कैसी लीला है, कैसा चमत्कार है। मम्मू मैं भी तुमसे बहुत प्यार करता हूं।
हाँ प्रबल, ममता, हवन की तैयारी हो गई है, आ जाओ। आजकल के नालायक बच्चे प्यार में इतना डूब जावे कि दरवाजा बंद करना भी भूल जावे। हाँ।
ममता, मुझे दादी के मन की बात भी सुनाई दी।
अच्छा, क्या कहा उन्होंने?
हाँ, अरे उन्होंने कहा कि आजकल के नालायक बच्चे प्यार में इतना डूब जाते हैं कि उन्हें दरवाजा बंद करने की सुधि ना रहती।
ओ, उन्होंने सब देख लिया।
अरे वो छोड़, ये बता कि जो मुझे सबके मन की बात सुनाई दे रही है, इसका क्या मतलब है?
इसका ये मतलब है कि जितना प्यार आप मुझसे करते हैं उतना ही प्यार घर के सभी लोगों से करते हैं।
कितनी समझदार है तू ममता।
मैं कैसे समझाऊं सबको, कोई मेरी बात सुनने को तैयार ही नहीं है। अरे ये लोग नहीं जानते जो हवन ये लोग घर की खुशहाली के लिए कर रहे हैं, वही हवन इस घर में तबाही ले आएगा। और पता है दादी खुद इस हवन में बैठने वाली है, मतलब सागवंश का पहला निशाना दादी ही बनेंगी। सामने जलता हुआ हवन कुंड दादी के लिए जानलेवा साबित होगा।
ये अमृता भी ना, इसके दिमाग में ऐसे विकल्प आते कहां से हैं?
फिलहाल तो मुझे दादी की बहुत चिंता हो रही है। दादी इस घर का संस्कार है वाकू, इस घर का आधार है। घर के हर एक सदस्य की जान उन्हीं में बसती है। अगर दादी को कुछ हो गया तो ये घर खुद को संभाल नहीं पाएगा। नहीं, मुझे हर हाल में दादी की जान बचानी होगी।
लेकिन कैसे?
कहाँ? लो यहाँ।
वाकू, देख वाकू, जब तक मेरा काम पूरा नहीं हो जाता दादी की रक्षा की जिम्मेदारी तेरी है। अब इन्हें घर में ऐसी किसी जगह ले जा जहां ये सुरक्षित रहे और गलती से इन्हें कोई देख ना ले। जब मेरा काम पूरा हो जाएगा मैं तुझे बुला लूंगी, ठीक है?
ठीक है इच्छा।
दादी जी, मैं आपकी जान खतरे में नहीं डाल सकती। आज अगर इस घर में किसी के साथ कुछ गलत होना है तो वो मेरे साथ होगा। दादी, मैं आपके साथ ऐसा कुछ करना तो नहीं चाहती थी, लेकिन इसके अलावा मेरे पास और कोई चारा भी नहीं है। बापू, दादी की रक्षा करना।
ठीक है इच्छा।
दादी को तो मैं कमरे में सुला कर आई थी, ये दादी कौन है? इच्छा, जल्दी से पता लगा कि ये तीसरी दादी कौन है। ये तीसरी ही है ये असली वाली दादी है? वाकू, वाकू, कहाँ है? वाकू, वाकू,
हाँ इच्छा,
वाकू, तुझसे एक काम ढंग से नहीं होता ना। मैंने कहा था तुझे दादी को।
तुम फिक्र मत करो, मैं दादी को एक सुरक्षित जगह छोड़ आया हूँ।
तो बाहर हवन के लिए जो दादी बैठी है वो
वो तुम्हारी माँ है सिपली, तुम्हारी मदद करने आई है।
माँ? नागुमी देव, मेरी माँ की रक्षा करना, उस अगवंश को यहाँ आने मत देना।
आइए अब हवन शुरू करते हैं।
अब मैं और नहीं रुक सकती, मुझे हवन को रोकना ही होगा। दादी, दादी प्लीज मेरी बात मानिए, इस हवन को रोक दीजिए।
इच्छा, तुम नहीं मानोगी ना?
Babbal जी, इसमें खतरा है, किसी भी वक्त।
इच्छा, तुम्हें हमारी परवाह करने की कोई जरूरत नहीं है।
ये हवन घर की सुख शांति के लिए हो रहा है, इसे होने दो। इसे बीच में रोकना अपशगुन होता है।
Babbal जी, अपशगुन तो तब होगा ना।
इच्छा, हट जाओ वहां से। पंडित जी आप शुरू कीजिए।
ये कुछ इंजेक्शन्स हैं, इन्हें जल्दी ले आइए।
वाह वंश वाह, क्या करारा वार किया है। अब बस ये बुढ़िया मर जाए, इसकी मौत इच्छा की हिम्मत तोड़ देगी।
डॉक्टर साहब, दादी ठीक तो हो जाएगी ना?
देखिए इनकी हालत नाजुक है, मतलब जख्म बड़े नहीं है लेकिन गहरे सदमे की वजह से ये अभी तक बेहोश है। इन्हें संभालना पड़ेगा। आप लोग इन्हें आराम करने दीजिए। ओके? माँ को आराम करने दो, चलो।
माँ, आपने ये सब कुछ मेरे लिए किया ना, मेरे अभियान को पूरा करने के लिए अपनी जान खतरे में डाल दी।
लेकिन माँ, मेरे लिए मेरी जीत और आपकी जान दोनों ही बहुत मायने रखते हैं। आपको पता है माँ, सब लोग मुझसे पूछते हैं कि दूसरों के लिए इतना कुछ करने के लिए जज्बा लात कहाँ से हो तुम। अब मैं सबसे कहूंगी कि ये मेरी माँ की देन है। आज के बाद कोई नहीं कह पाएगा कि नाग सिर्फ नुकसान पहुंचाता है। आपने ये बात साबित कर दी कि अपना हो या पराया, नाग सबकी रक्षा करते हैं, अपनी जान देकर दूसरों की जान बचाते हैं। आप तो सब जानते हैं क्या हुआ, क्यों हुआ, सब कुछ। आज मेरी माँ अपनी अच्छाई दिखा चुकी है। हे नागों देव, अब मैं देखना चाहती हूँ आप उनको इस अच्छाई के बदले क्या देते हैं। आपने जो जो सीख दी, जो जो संस्कार दिए, आज तक मैंने उस हर सीख, हर संस्कार का पालन किया है और उसी अधिकार से मैं आपके सामने खड़ी हूँ। आपको मेरी माँ को बचाना ही होगा।
हे गणपति बप्पा, मेरी दादी को जल्दी से ठीक कर दीजिए। वो हमेशा सबको हंसाती रहती है और आज वो खुद, मैं उन्हें ऐसा नहीं देख सकता भगवान। आपको उन्हें ठीक करना ही होगा। प्लीज उन्हें ठीक कर दीजिए बप्पा, प्लीज प्लीज उन्हें ठीक कर दीजिए, प्लीज ठीक कर दीजिए बप्पा।
appu बेटा,
चक्की पापा, आप यहाँ? लेकिन आप क्यों रो रहे हैं?
ओ, आपको भी दादी के लिए बुरा लग रहा है ना?
नहीं बेटा, मैं अपनी पत्नी के लिए रो रहा हूं।
अच्छा कि माँ, लेकिन उन्हें क्या हुआ है?
आज वो हवन में बैठी हुई थी और आग में झुलस गई।
आग में? लेकिन ये सब तो मेरी दादी के साथ हुआ है।
appu बेटा, मेरी पत्नी सिपली तुम्हारी दादी का रूप लेकर हवन में बैठी थी ताकि तुम्हारी दादी सलामत रहे, और वो खुद।
अगर वो इच्छा की माँ है तो मेरी असली दादी कहाँ है?
अरे ये क्या बात हुई, रात हो गई और किसी ने मुझे बताया भी ना। लोग मजे में खर्राटे मार रहे हैं और मैं बेवकूफों की तरह जागा हुआ हूं। अरे ये तो स्टोर रूम है, यहां से आवाज आ रही है, कौन है देखना पड़ेगा।
क्या कर रहे हो देवर जी? चोरी वोरी करने का इरादा है क्या?
कैसी बातें कर रहे हो भाभी, चोरी ना कर रहा मैं तो जासूसी कर रहा हूं। अंदर कोई सो रहा है, खर्राटों की आवाजें आ रही है, देखो।
देखो,
मेरा मतलब है सुनो।
अरे कोई आवाज आवाज नहीं आ रही है, सीधे सीधे बोलिए, आप बादाम चुराने जा रहे थे। आपको पता है बादाम खाने से दिमाग तेज होता है। तेज दिमाग वाले व्यक्ति या तो पुलिस में जाते हैं या फिर चोर बनते हैं। अगर आप पुलिस बन गए तो अच्छी बात है, अगर चोर बन गए तो मुसीबत आ जाएगी। फिर तो मुझे प्रबल जी को भी बादाम खिलाने पड़ेंगे, उनका भी दिमाग तेज करना पड़ेगा और उनको भी पुलिस में भेजना पड़ेगा आपको पकड़ने के लिए। और एक बार आप पकड़ में आ गए तो।
भाभी आप क्या बोल रहे हो, क्या बोल रहे हो, मुझे कुछ समझ में ना आ रहा। बचपन में लगता है आपने भी बहुत बादाम खाए थे, कहाँ का दिमाग भाग रहा है आपका।
मेरी छोड़िए, आप अपनी बताइए, आप कहाँ जा रहे हो?
कहाँ जा रहा था मैं? ओह याद आया, अरे भाभी मैं दादी से मिलने जा रहा था।
दादी का कमरा यहाँ नहीं वहां है।
<laughs> Thank you भाभी, thank you.
ये दादी भी ना कितने खराटे मारती है।
2 दिन में तीसरी बार ऐसा हो रहा है, समझ में नहीं आ रहा है आग अचानक भड़की कैसे।
अब ये तो इच्छा ही बता सके। उसने मना किया था हमें हवन करने के लिए। अगर उसकी बात मान ली होती तो शायद ये हादसा ही ना हुआ होता।
ए भाई रो मत ना भाई, दादी ठीक हो जाएगी। आपको पता है ना दादी को अच्छा ना लगता कोई रोता है तो। रो मत भाई, अब आओ मेरे पास।
इतना सब कुछ हो गया, इच्छा कहाँ है?
कहाँ है? कहीं बैठी रो रही होगी। उसके प्यारे परिवार की नींव जो दम तोड़ रही है।
आइए।
appu बेटे, ये कौन है?
दादाजी ये बहुत बड़े वैद्य हैं, जड़ी बूटियों का जबरदस्त ज्ञान है इन्हें। उन जड़ी बूटियों से इन्होंने ऐसी ऐसी दवाइयां बनाई है कि किसी के भी जख्म ठीक कर देती हैं।
हाँ वो तो ठीक है बेटा, लेकिन माँ का इलाज तो डॉक्टर साहब ने शुरू कर दिया है। अब ये वैद्य जी।
मुझे एक मौका दीजिए महोदय। मैं ये नहीं कहता कि मैं ईश्वर हूं, मैं कोई बड़े बड़े दावे भी नहीं करूंगा, लेकिन हो सकता है मेरी कोई कोशिश काम कर जाए और इन्हें होश आ जाए।
लेकिन
देखिए महोदय, जन्म और जिंदगी किसके हाथों मिल जाए कोई नहीं कह सकता। और पता नहीं क्यों मुझे लगता है मेरा जैसे इनसे कोई नाता है, देनदार हूं मैं इनका। मुझे बस एक मौका दीजिए इनकी सेवा करने का।
लेकिन बात।
पिताजी, इन्हें कोशिश करने दीजिए। इलाज करने वाले हाथ किसी के भी हो, बस दादी ठीक हो जाए, हमें और कुछ नहीं चाहिए। वैद्य जी आप आइए।
हाँ बेटा, आप इस तरफ आ जाओ। सिपली, देख मैं आया हूं, तुझसे मिलने आया हूं। आज से सालों पहले तूने मेरी जान बचाने के लिए साझा प्रत्यार्पण ना किया होता तो आज मैं अपनी आधी जान तुझे दे देता। आज मेरे हाथों में कुछ नहीं है, मैं बस तुझसे जिद कर सकता हूं वापस आने की।
आज तक आपने इच्छा की श्रद्धा देखी है, उसकी भक्ति देखी है, लेकिन आज आप उसकी जिद देखेंगे। मैं यहाँ से तब तक नहीं जाऊंगी जब तक आप मेरी माँ के साथ न्याय नहीं करते।
अपने मन की शक्ति को जगाओ सिपली। तुम्हें खुद अपने आप को बचाना है, मौत से लड़ना है। लड़ो सिपली, लड़ो। आज तुम्हें मौत को मात देनी है। आंखें खोलो सिपली, आंखें खोलो।
हे नागोमी देव, आपके दरबार में सबके लिए एक ही न्याय है।
माँ,
दादी, दादी आप ठीक हो?
इच्छा, नागोमी देव की जय हो। उन्होंने तुम्हारी सुन ली, तुम्हारी माँ की जान बच गई है।
हे नागोमी देव, मैं जानती हूँ आज मैंने आपके सामने बहुत जिद की, लेकिन मैं ये भी जानती हूँ कि आपने मुझे माफ कर दिया। अभी तो मुझे मेरी माँ वापस मिली।
हे माँ, अब कैसा लग रहा है?
अभी थोड़ा ठीक लग रहा है छोरा।
एक बात तो साबित हो गई, हरियाणा का घी इतना दमदार है कि आग से भी हजम ना हुआ। <laughs>
तुम लोग सब बाहर जाओ, मैंने इच्छा से अकेले में बात करनी है।
हे माँ, ऐसी कौन सी बात है जो हमारे सामने नहीं हो सकती?
खड़ाक
होगी कोई बात जो माँ हमारे सामने नहीं करना चाह रही। चलो चलो हम बाहर चलते हैं। Ladies talk, ladies talk. अब मुंह क्या देख रहे हो, चलो।
दादी, क्या मैं रुक सकता हूँ?
ना छोरा, तू भी जा।
आप नहीं चलेंगे बाहर?
अरे इनकी हालत अभी भी काफी नाजुक है, अब मेरी जरूरत कभी भी पड़ सकती है। अगर आपको ऐतराज ना हो तो क्या मैं यहाँ रुक सकता हूँ?
आपके यहाँ रहने से मुझे कोई आपत्ति नहीं है।
ठीक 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 है।
माँ, आप यहाँ क्यों आई? अगर आपको कुछ हो जाता तो?
अरे पगली, तेरे होते हुए मुझे कुछ हो सकता है भला? हर पागलपन तो हमारे जहर में है।
मुझे इस पागलपन की कितनी बड़ी कीमत चुकानी पड़ती। एक पल के लिए तो ऐसा लगा जैसे मैंने तुम्हें हमेशा के लिए खो दिया।
इतनी जल्दी मैं आपको छोड़कर नहीं जाऊंगी। मुझे अभी बहुत तंग करना है आपको। इच्छा की शादी देखनी है। ये क्या हुआ?
कुछ नहीं माँ, बस ऐसे ही।
मुझे बचाने के लिए जरूर तूने कोई उल्टी सीधी हरकत की होगी, है ना?
छोड़ो ना माँ, हल्का सा जख्म में भर जाएगा।
लेकिन सपोली कोई मरहम तो।
माँ की ये मुस्कुराहट किसी मरहम से कम है क्या?
इच्छा, इस हादसे से एक बात तो साबित हो गई है कि ये अगवंश बहुत ही खतरनाक है और शक्तिशाली है। तुझे इससे बहुत ही संभल कर रहना होगा। क्या हुआ? क्या सोचने लगी?
बस यही माँ कि अगर वो अगवंश इतना खतरनाक है तो वो शख्स कितना खतरनाक होगा
वो शख्स कितना खतरनाक होगा जिसके इशारों पर अगवंश चलता है।
जिसके इशारों पर अगवंश चलता है।